आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा आदर्श विद्या मंदिर में पढ़ने वाले भैया बहनों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन। आज के वीडियो में विषय विज्ञान कक्षा दसवीं अध्याय नौ भाग सात का अध्ययन करेंगे। इससे पूर्व अपवर्तन की भिन्न भिन्न प्रकार की घटनाएँ जैसे वर्ण विक्षेपण है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन है, क्रांतिक कोण है, अपवर्तन के नियम थे या अपवर्तन क्या है, अपवर्तन से संबंधित भिन्न भिन्न प्रकार के उदाहरण पूर्व वीडियो में देखा था या समझा था। आज की वीडियो में गोलीय लेंस से अपवर्तन किस तरह के होता है, लेंस कौन कौन से हैं, उनके प्रकार और गोलीय लेंस से अपवर्तन के नियम समझेंगे। तो शुरुआत करते हैं, लेंस होता क्या है। दो पृष्ठों से घिरा हुआ अपवर्तनांक माध्यम लेंस कहलाता है। दोनों पृष्ठ वक्र हो सकते हैं, एक पृष्ठ वक्र या एक पृष्ठ समतल हो सकता है। उनसे घिरा हुआ पारदर्शी माध्यम ही लेंस कहलाता है। तो लेंस दो प्रकार के होते हैं, उत्तल लेंस जिनको अभिसारी लेंस कहते हैं, अवतल लेंस जिन्हें अपसारी लेंस कहते हैं। यानी जब लेंस पर प्रकाश की किरण आपतित होती है तो अपवर्तन के बाद वो अपने एक मूल मार्ग से विचलित हो जाती है। इस तरह से जैसे अपवर्तन की घटना सामान्य परत एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जब होता है, ऐसा ऐसा यहाँ दो पृष्ठों के बीच में जो पृथककारी तल है, यानी दोनों तलों को अलग करने वाले, यानी इससे लंबवत तल जिसको प्रकाशीय तल कहते हैं, उस पर जब प्रकाश की किरणें आती है तो वो अपने मूल मार्ग से विचलित हो जाती है। तो इस तरह से लेंस दो प्रकार के होते हैं, दोनों के तीन तीन भाग होते हैं। जैसा कि देखते हैं, उत्तल लेंस सामान्य इनकी विशेषता देखने से लग जाती है कि किनारों पर पतले होते हैं और बीच में से मोटे होते हैं, और समांतर कोई प्रकाशीय किरण लेंस पर आपतित होती है तो ये किरणों को फोकसित करता है। इनकी इस लेंस की विशेषता है किरणों को फोकसित करता है एक स्थान पर। तो ये लेंस उत्तल लेंस है जिनके तीन अलग अलग भागों के रूप में मान सकते हैं, उभयो उत्तल, समतलो उत्तल, अवतलो उत्तल। उभयो उत्तल में दोनों पृष्ठ उत्तल के होते हैं। समतलो उत्तल लेंस के एक पृष्ठ उत्तल और एक पृष्ठ समतल होता है।
और अवतलो उत्तल लेंस में एक पृष्ठ अवतल और एक पृष्ठ उत्तल का होता है। अब इस प्रकार दो पृष्ठों से घिरा हुआ अपवर्तनांक माध्यम लेंस कहलाता है। अब दोनों पृष्ठ अलग अलग तरह के हैं तो भिन्न भिन्न प्रकार के नामों से इन लेंस को जानते हैं। ये तीनों लेंस जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं, ये अभिसारी लेंस है जो किरणों को फोकसित करते हैं। दूसरा लेंस अवतल लेंस, जिसको अपसारी लेंस कहते हैं। अपसारी लेंस का कार्य है समांतर आने वाली प्रकाशीय किरणों को अपसारित करता है, यानी किरणों को फैलाता है। तो अवतल लेंस उसे उल्टा है, किनारों पर मोटे होते हैं, बीच में पतले होते हैं, किरणों को फोकसित न करके अपसरित करते हैं और इन किरणों को यदि पीछे बढ़ाते हैं तो एक फोकस बिंदु पर मिलती हुए प्रतीत होते हैं। और उत्तल लेंस को यदि अपन समांतर किरणों को फोकसित करते हैं तो अगले फोकस बिंदु पर मिलेगी, ऐसा प्रतीत होता है। इसके भी अवतल लेंस के भी तीन प्रकार हैं, उभय अवतल, समतल अवतल और उत्तलो अवतल। उभय अवतल में इनके दोनों पृष्ठ अवतल के होते हैं। समतला अवतल लेंस में इसका एक पृष्ठ समतल और दूसरा पृष्ठ अवतल होता है और उतला अवतल लेंस में एक पृष्ठ उत्तल और एक पृष्ठ अवतल होता है। इस प्रकार घिरी हुई आकृति जो बनती है वो अपवर्तनांक माध्यम है, पारदर्शी माध्यम है और ऐसे माध्यम या अपवर्तनांक माध्यम को लेंस कहते हैं। लेंस के अपवर्तन के नियम, जैसा कि पूर्व के वीडियो में पढ़ा था कि अपवर्तन जब होता है तो प्रकाश की किरण अपने मूल मार्ग से जब टकराती है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, तब अपने मूल मार्ग से विचलित हो जाती है। जैसा कि इस चित्र में देख सकते हैं, ये कोई समांतर किरण आपतित हो रही है और जब इस लेंस पर आती है तो प्रकाशीय तल के लंबवत जब आती है तो प्रकाश की किरण अपने मूल मार्ग से मुड़ जाती है। यानी ये मुड़ने की घटना जो है ये अपवर्तन है। तो लेंसों में इस तरह से अपवर्तन होता है। अब ये उत्तल लेंस से अपवर्तन दिखाई दे रहा है कि जब समांतर आने वाली किरण ये जो तल है लंबवत, इस तल के जब स्पर्श करती है तो अपने मूल मार्ग से विचलित हो जाती है, जैसा कि ये है। अब ये किरण यूँ जैसे मुड़ी तो ये जो भाग है जिसमें मुड़ना है, यह अपवर्तन हुआ है और ऐसा अपवर्तन लेंसों में भी होता है। तो ये उत्तल लेंस से अपवर्तन और ये है अवतल लेंस से अपवर्तन। यानी मूल फोकसीय तल पर जिस तरह से लंबवत किरणें, इसी तरह ये जो फोकसीय तल है फोकस बिंदु पर, या फिर ये किरण समांतर आने वाली किरण प्रकाशीय तल के लंबवत जब आती है तब अपने मूल मार्ग से विचलित हो जाती है। अब इसके गोलीय लेंस से अपवर्तन के तीन नियम हैं। पहला नियम है, कोई भी प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समांतर जब उत्तल लेंस पर आती है तो अपवर्तन के बाद ये फोकस बिंदु से गुजरेगी, फोकस बिंदु से गुजरेगी, जैसा कि चित्र में दिखाई दे रहा है। समांतर आने वाली किरण अपवर्तन के पश्चात फोकस बिंदु से गुजरती है। समांतर अपवर्तन के बाद ये मुख्य फोकस से गुजरेगी। ये भाग था उत्तल लेंस में। ऐसा ही ऐसा जब समांतर आने वाली किरण अवतल लेंस पर आपतित होती है तो अपवर्तन के पश्चात जैसा ये समांतर किरण आपतित हुई और अपवर्तन के पश्चात ये किरणों को फैलाता है, तब इस किरणों को पीछे बढ़ाने पर ये मुख्य फोकस पर मिलती है। ये घटना जो होती है ये अपवर्तन का गोलीय लेंस का पहला नियम है, जैसा इसमें भी था और इसमें भी था। तो इस तरह से अपन समझ सकते हैं और याद रखना कि जब मुख्य अक्ष के समांतर कोई प्रकाश की किरण अवतल लेंस पर आपतित होती है तो अपवर्तन के पश्चात ये किरणों को पीछे बढ़ाते हैं तो मुख्य फोकस पर मिलती है और आगे बढ़ाते हैं तो ये फैलती है, अपसरित होती है। और उत्तल लेंस पर प्रकाश की किरण जब आपतित होती है तो अपवर्तन के बाद मुख्य फोकस से गुजरती है।
ये दोनों बिंदु जिस तरह से अपन ने अध्ययन किया, अब जैसे ये कोई लेंस है, ये इसका लंबवत यानी प्रकाशीय तल, जब कोई समांतर किरण आ जाए तो अपवर्तन के बाद वो मुख्य फोकस से गुजरेगी। अब ये समांतर किरण और मुख्य फोकस से जाएगी। ये बिंदु एफ जो है वो मुख्य फोकस है। इस तरह से ये होता है उत्तल लेंस में। पहला नियम था। ऐसा ही दूसरे लेंस में समझते हैं। एक पृष्ठ, दूसरा पृष्ठ, दोनों पृष्ठों से घिरी हुई माध्यम लेंस, ये इसका प्रकाशीय तल मुख्य अक्ष के समांतर कोई प्रकाश की किरण आपतित होती है तो ये अपवर्तन के बाद फैल जाती है, लेकिन इन किरण को पीछे बढ़ाते हैं तो ये किरण एफ पर मिलेगी। ये इसका पहला नियम है। समांतर किरण जो किरण आपतित होती है तो अपवर्तन के बाद ये अवतल लेंस अपसरित कर देता है, लेकिन इन्हें पीछे बढ़ाने पर ये मुख्य फोकस पर मिलती हुई प्रतीत होती है। ये इसका पहला नियम था। दूसरा नियम, जब कोई प्रकाशीय किरण है उत्तल लेंस के मुख्य फोकस पर, उत्तल लेंस से मुख्य फोकस से गुजरती हुई कोई लेंस पर आपतित होती है तो अपवर्तन के पश्चात ये समांतर हो जाती है। जैसा कि अपने इस चित्र में देखते हैं ध्यान से। अब जैसे ये प्रकाश की कोई किरण मुख्य फोकस से आई और अपवर्तन के बाद समांतर हो गई, इसी तरह अवतल लेंस पर मुख्य अक्ष इससे समान उल्टा, जब उत्तल लेंस में मुख्य फोकस से प्रकाश की किरण कोई लेंस पर आपतित हुई तो अपवर्तन के बाद समांतर हो जाती है। ये भी इसी तरह, यानी ये कोई प्रकाश की किरण ऐसा लगता है कि एफ पर आ रही थी, लेकिन यह आने के बाद ये समांतर हो जाती है। ऐसा इस घटना में होता है। तो ऐसा अपन, अपन चित्र से समझ सकते हैं। ये लेंस, ये इसका प्रकाशीय तल। जब कोई प्रकाश की किरण मुख्य फोकस से, यानी एफ है, इस एफ से गुजरते हुए कोई प्रकाश की किरण आ रही है तो अपवर्तन के बाद समांतर हो जाती है। यह घटना है। ऐसा ही अवतल लेंस से ये प्रकाशीय तल, मुख्य अक्ष और इधर एफ। जब कोई प्रकाश की किरण फोकस पर आती है तो ये अपवर्तन के बाद समांतर हो जाती है। ऐसी घटना, ये दूसरा नियम। तीसरा नियम, जब प्रकाश की किरण प्रकाशीय केंद्र यानी ओ से गुजरती है तो अपवर्तन के बाद उसी दिशा में चली जाती है। उस दिशा में कोई परिवर्तन नहीं आता, जिस दिशा में आ रही है उसी दिशा में सीधी से गुजरेगी। ये दोनों लेंसों में समान है क्योंकि लंबवत आने वाली लंबवत किरण है, उसमें किसी प्रकार का कोई विचलन नहीं होता है, अभिलंबीय किरण कहलाएगी। इस तरह से अभिलंब से है जिसमें कोई विचलन नहीं होगा। प्रकाशीय केंद्र से गुजरने वाली प्रकाश की किरण सीधी दिशा में ही जाती है। ये स्पष्ट रूप से चित्र समझ सकते हैं। जैसा कि यदि अपन इस लेंस में देखा जाए तो ये मुख्य अक्ष है, ये प्रकाशीय तल ओ है, ओ से प्रकाश की कोई किरण आती है तो ये सीधी ही गुजरती है। इस लेंस में और ऐसा ही उस लेंस में भी अपन अवतल में भी देख सकते हैं। ये दोनों पृष्ठ और ये प्रकाशीय तल, ये मुख्य अक्ष, ये प्रकाशीय केंद्र, और इस केंद्र से जो कोई प्रकाश की किरण गुजरती है तो ये सीधी गुजरती है। इस पथ में कोई परिवर्तन नहीं होता है, इसकी दिशा में कोई परिवर्तन नहीं होता है। ये तीसरा नियम था। आज की वीडियो से संबंधित कुछ गृह कार्य आपको लिखित कार्य के रूप में करना है। लेंस किसे कहते हैं, लेंस के प्रकारों के नाम एवं लेंस से चित्र बनाइए। गोलीय लेंस से अपवर्तन के तीनों नियम लिखने हैं। आज के वीडियो में इतना ही। धन्यवाद।